नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Lanka Premier League T20 2021 के मुकाबले नंबर 15 के बारे में, जो कि फ्रेंड्स खेला जाएगा KW और CS के बीच में। तो फ्रेंड्स डेट एंड टाइम की यहाँ पे अगर बात करें तो ये मुकाबला 14 दिसंबर को खेला जाएगा, 3 बजे खेला जाएगा भारतीय समय अनुसार। उसके बाद वेन्यू की अगर बात करें तो फ्रेंड्स ये मुकाबला जो है R Premadasa Stadium पर खेला जाएगा, जो कि फ्रेंड्स Colombo Sri Lanka में है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर इस मैदान की पिच रिपोर्ट के बारे में हम बात करें तो फ्रेंड्स R Premadasa Stadium की जो पिच है वो फ्रेंड्स स्पिनर्स को थोड़े से ज़्यादा फेवर में है, यानी कि फ्रेंड्स स्पिनर्स को जहां पर ज़्यादा मदद मिलने वाली है। साथ ही साथ बात करें फ्रेंड्स बैट्समैन के बारे में तो बैट्समैन अगर थोड़ी देर टिक कर खेल लेता है तो फ्रेंड्स लास्ट में जाके डेथ ओवर्स में उसका वह फ़ायदा उठा सकता है। साथ ही साथ स्टेट्स के बारे में बात करें तो फ्रेंड्स यहाँ पर बैट फर्स्ट करने वाली टीम 26 मुकाबले जीती है और बॉल फर्स्ट करने वाली टीम 28 मुकाबलों को जीती है। उसके बाद फ्रेंड्स बात करें पेस वर्सेज स्पिन के बारे में, पेस वर्सेज स्पिन के बारे में यहाँ पे बात करें तो फ्रेंड्स यहाँ पर पेसर्स को 60 विकेट और वहीं स्पिनर्स को 64 विकेट मिले हैं। लास्ट के 10 मुकाबले की देखें तो फ्रेंड्स यहाँ पर पेसर्स और स्पिनर्स दोनों को लगभग सेम विकेट मिले हैं, लेकिन फ्रेंड्स ये पिच जो है थोड़ी सी स्पिनर्स को ज़्यादा फेवर करने वाली है। हालांकि जो पेसर्स है वो यहाँ पर टॉप लेवल के पेसर्स लास्ट के 10 मुकाबलों को खेले हैं, इसीलिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो है लास्ट के 10 मुकाबले में पेसर्स को थोड़े से ज़्यादा विकेट मिले हैं। उसके बाद एवरेज फर्स्ट इनिंग के स्कोर की बात देखें तो यहाँ पर एक सौ तिरपन है, वही सेकंड इनिंग का एवरेज स्कोर देखें तो यहाँ पर 138 है। तो फ्रेंड्स अभी तक आपने हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। Telegram चैनल के ज्वाइन करने की लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। बाकी आप चाहें तो डायरेक्ट जाके भी सर्च कर सकते हो Telegram चैनल, Telegram पे वी ग्यारह जी फंतसी, पहले ही नंबर पर आपको हमारा Telegram चैनल मिल जाएगा। फ्रेंड्स मैच के शुरू होने से 2 से 3 घंटे पहले मैं वहां पर आपको जो है 5 से 6 ग्रैंड लीग की टीमें शेयर कर देता हूं। साथ ही साथ सारे के सारे प्लेयर्स का स्टेट्स भी वहां पर मैं शेयर कर देता हूं। आप जरूर से जाकर Telegram को ज्वाइन कर लीजिएगा। उसके बाद फ्रेंड्स बात करें वेदर रिपोर्ट के बारे में, तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर वेदर रिपोर्ट के बारे में बात करें तो Colombo Sri Lanka का जो है तापमान आपको 32.5 डिग्री सेल्सियस देखने को मिलेगा। अगर ह्यूमिडिटी की यहाँ पे बात करें फ्रेंड्स 56% ह्यूमिडिटी देखने को मिलेगी और बारिश का 25% चांस है यहाँ पर, यानी कि हल्की हल्की फुल्की आपको बूंदाबांदी इस मैच के अंदर में देखने को मिल सकती है। उसके बाद फ्रेंड्स बात करें यहाँ पर टीम रिकॉर्ड्स के बारे में, तो head to head team records के बारे में बात करें तो CS और KW के बीच में फ्रेंड्स अभी तक एक ही मुकाबला खेला गया है और उस मुकाबले को यहाँ पर CS की टीम ने विन किया है। वहीं फ्रेंड्स टीम फॉर्म की बात करें लास्ट के 5 मुकाबले की, तो फ्रेंड्स यहाँ पर KW की टीम ने जो है लास्ट के खेले 5 मुकाबले में 4 मुकाबले हारे हैं। वहीं फ्रेंड्स जो है CS की टीम की बात करें लास्ट के खेले 5 मुकाबले में 2 मुकाबले विन किए हैं, 3 मुकाबले हारे हैं। तो फिर फ्रेंड्स इसके हिसाब से हम आपको जो है अगर विनिंग प्रेडिक्शन की बात करें तो CS की टीम इस मैच को जीतती हुई दिखाई दे रही है। उसके बाद फ्रेंड्स बात करेंगे प्लेइंग 11 के बारे में, बैटिंग ऑर्डर के बारे में और बॉलिंग ऑर्डर के बारे में। तो फ्रेंड्स सबसे पहले बात करेंगे Kandy Warriors की प्लेइंग इलेवन के बारे में, उसके बाद बात करेंगे Kandy Warriors की जो है बैटिंग ऑर्डर और बॉलिंग ऑर्डर के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर चरिता असलंका, अहमद शहजाद, विनोद भनुका, Tom Moores, Angelo Perera, Kamindu Mendis, Ravi Bopara और यहाँ पर निमेश विमुक्ति, साथ ही साथ सचिंदु कोलम्बेज और सिराज अहमद व फ्रेंड्स आपको बिनूरा फर्नाडो, ये सारे प्लेयर्स आपको खेलते हुए दिखाएंगे फ्रेंड्स यहाँ पर Kandy Warriors की टीम की तरफ से। तो फ्रेंड्स पहले ही मैं आपको बता दे रहा हूँ, ये एक लाइकली प्लेइंग इलेवन है, एक पॉसिबल इलेवन है। इससे फ्रेंड्स अगर जो है इसमें कोई भी बदलाव हुआ संभव दिखता है तो हम आपको अपने Telegram पे शेयर कर देंगे, Telegram को जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। उसके बाद फ्रेंड्स बात करेंगे यहाँ पर Kandy Warriors की जो है बैटिंग ऑर्डर के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर चरित असलंका और अहमद शहजाद, चरित असलंका और अहमद शहजाद ये आपको ओपनिंग करते हुए दिखाई देंगे। उसके बाद वन डाउन प्लेयर की बात करें तो विनोद भानुका आपको वन डाउन की पोजीशन पर खेलते हुए दिखाई देंगे। उसके बाद विकेट कीपर की बात करें टॉम मूर्स की, तो आपको सेकंड सेकंड नंबर की पोजीशन पर आपको खेलते हुए दिखाई देंगे, सेकंड विकेट डाउन पर खेलते हुए दिखाई देंगे टॉम मूर्स। उसके बाद थर्ड डाउन की बात करें तो Angelo Perera third down position पर आपको खेलते हुए दिखाई देंगे। साथ ही साथ फ्रेंड्स बात करें कमिंदु मेंडिस के बारे में, तो कमिंदु मेंडिस, रवि बोपारा और निमेश विमुक्ति, कमिंदु मेंडिस, रवि बोपारा और निमेश विमुक्ति ये आपको फ्रेंड्स लोअर ऑर्डर में बैटिंग करते हुए नजर आएंगे। उसके बाद फ्रेंड्स बात करेंगे Kandy Warriors की बॉलिंग ऑर्डर के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो है आपको बिनूरा फर्नाडो और सिराज अहमद, बिनूरा फर्नाडो और सिराज अहमद आपको चार ओवर कराते हुए नजर आएंगे। वही बात करें निमेश विमुक्ति के बारे में, तो निमेश विमुक्ति भी आपको चार ओवर कराते हुए नजर आएंगे। उसके बाद कमिंदु मेंडिस के बारे में बात करें तो कमिंदु मेंडिस आपको चार ओवर, लगभग ये चार बॉलर्स जो है आपको चार ओवर। वहीं सचिंदु कोलम्बेज के बारे में बात करें, ये भी आपको चार ओवर, लाइकली पांच बॉलर्स के साथ खेलती हुई नजर आएगी आपको Kandy Warriors की टीम। अगर छठे बॉलर का यूज करेगी तो वहां पर आपको रवि बोपारा और एंजेलो परेरा में से छठा बॉलर कोई भी दिख सकता है। साथ ही साथ रवि बोपारा की बात करें तो फ्रेंड्स एक ऑलराउंडर के तौर पर इस टीम में खेल रहे हैं रवि बोपारा, इनका भी आपको एक से दो ओवर जरूर से देखने को मिल सकता है। टी टेन हाल ही हुए अबू धाबी टी टेन में इन्होंने जो है दो दो ओवर अपनी टीम की तरफ से डाले थे टी टेन के मुकाबलों में। उसके बाद फ्रेंड्स बात करेंगे यहाँ पर Colombo Stars के प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो उसके पहले बात कर लेते हैं Colombo Stars की प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो यहाँ पर पथुम निशंका, एंजेलो मैथ्यूज और यहाँ पर एहसान प्रियंजन, टॉम बोल्टन, सिकंजू प्रसन्ना, दिनेश चांडीमल और रविंदु फर्नाडो व फ्रेंड्स धनंजय डी सिल्वा, दुष्मंता चमीरा, नवीन उल हक और रवि रामपाल, ये सारे प्लेयर्स आपको खेलते हुए दिखेंगे Colombo Stars की टीम की तरफ से। ये लाइकली प्लेइंग इलेवन है, इसमें कोई भी चेंज संभव होगा वो हम अपने आपको अपने Telegram पे शेयर कर देंगे। तो फ्रेंड्स बात कर लेते हैं सबसे पहले यहाँ पर Colombo Stars के जो है बैटिंग ऑर्डर के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर पथुम निशंका और एंजेलो परेरा, एंजेलो मैथ्यूज, पथुम निशंका और एंजेलो मैथ्यूज जो कि कैप्टन है इस टीम के, आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे। वन डाउन की पोजीशन पर आपको खेलते हुए दिखेंगे आसान प्रियंजन, आसान प्रियंजन आपको खेलते हुए दिखेंगे फ्रेंड्स यहाँ पर सेकंड वन डाउन की पोजीशन पर। टॉम बॉन्टन की बात करें, टॉम बॉन्टन आपको सेकंड डाउन की पोजीशन पर खेलते हुए दिखाई देंगे। साथ ही साथ सिकंजू प्रसन्ना आपको थर्ड डाउन की पोजीशन पर खेलते हुए दिखाई देंगे। उसके बाद लोअर ऑर्डर के तीन बैट्समैन की बात करें तो दिनेश चांदीमल, रविंदु फर्नांडो और धनंजय डी सिल्वा, ये आपको खेलते हुए दिखाई देंगे फ्रेंड्स यहाँ पर लोअर ऑर्डर में। उसके बाद फ्रेंड्स बात करें इस टीम की जो है बॉलिंग ऑर्डर के बारे में, तो फ्रेंड्स यहाँ पर रवि रोमपल चार ओवर और नवीन उल हक चार ओवर, दुष्मंता चमीरा चार ओवर, उसके बाद धनंजय डी सिल्वा चार ओवर और साथ ही साथ फ्रेंड्स आपको रविंदु फर्नांडो ये भी चार ओवर। लाइकली पांच बॉलर्स के साथ आपको ये टीम खेलती हुई दिखाई देगी। उसके बाद फ्रेंड्स बात करें सिकंजू प्रसन्ना के बारे में या एंजेलो मैथ्यूज जो कि एक ऑलराउंडर है, बेहतरीन ऑलराउंडर है इस टीम के, तो एंजेलो मैथ्यूज का भी आपको एक से दो ओवर यहाँ पर देखने को मिल सकता है छठे बॉलर के तौर पर। लाइकली पांच बॉलर्स के साथ आपको ये टीम खेलती हुई दिखाई दे रही है। उसके बाद फ्रेंड्स बात करेंगे की प्लेयर्स के बारे में और उनके परफॉर्मेंस के बारे में। तो की प्लेयर्स में सबसे पहले विकेट कीपर के बारे में बात करें तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर एक विकेट कीपर को रखा है जिसमें दिनेश चांदीमल का मैंने नाम लिया है की प्लेयर्स के रूप में। छत्तीस, पैंसठ और अट्ठाईस कुछ इस प्रकार की पारियां के लिए लास्ट के कुछ मुकाबलों में। उसके बाद फ्रेंड्स बात करें यहाँ पर बैटर्स के बारे में। बैटर्स के बारे में बात करें तो अहमद शहजाद का मैंने दिखाया उन्नीस गेंदों में बाईस, इक्यावन गेंदों में छप्पन और छत्तीस गेंदों में चवालीस कुछ इस प्रकार की पारियां खेली है लास्ट के कुछ मुकाबलों में। उसके बाद चरिता असलंका की बात करें फ्रेंड्स, काफ़ी अच्छी खासी फॉर्म में चल रहे हैं चरिता असलंका, चौंतीस गेंदों में चवालीस, उन्नीस गेंदों में इक्कीस और उन्नीस गेंदों में बयालीस कुछ इस प्रकार की पारी के लिए। एंजेलो मैथ्यूज की बात करें फ्रेंड्स, लास्ट के तीन मुकाबले आप देख सकते हो, सत्तावन गेंदों में तिहत्तर रन की एक पारी, अच्छी खासी पारी खेली थी जीजी के खिलाफ। उसके बाद वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ फ्रेंड्स ग्यारह गेंदों में ग्यारह रन की एक पारी खेली थी। तो फ्रेंड्स उसके बाद फ्रेंड्स बात करें यहाँ पर ऑलराउंडर्स के बारे में। ऑलराउंडर्स के बारे में बात करें, सबसे पहले इनके बैटिंग ऑर्डर के बारे में बात कर लेते हैं, ऑलराउंडर्स की बैटिंग पोजीशन के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सिकंजू प्रसन्ना का मैंने दिखाया छः सात सात कुछ इस प्रकार की बल्ले से पारी के लिए। बाकी सिकंजू प्रसन्ना का अभी हम आपको जो है बॉलिंग स्टेट्स भी दिखाएंगे। उसके बाद फ्रेंड्स डेविड वीजा बाईस छब्बीस सोलह कुछ इस प्रकार की बॉलिंग के लिए लास्ट के कुछ टी ट्वेंटी मुकाबलों में। उसके साथ ही बात करें कमिंदु मेंडिस के बारे में, सात नौ और पैंतीस कुछ इस प्रकार की पारियाँ खेली है बल्ले से कमिंदु मेंडिस ने। रवि बोपारा की बात करें फ्रेंड्स, मैं पहले ही आपको बता रहा था रवि बोपारा एक ऑलराउंडर के तौर पर इस टीम में खेल रहे हैं Kandy Warriors की तरफ से। तो यहाँ पर फ्रेंड्स चौंतीस, बाईस और सात कुछ इस प्रकार की पारी के लिए यहाँ पर बल्ले से रवि बोपारा ने। उसके बाद बॉलिंग की बात करें फ्रेंड्स तो सिकंजू प्रसन्ना बैटिंग में इतना खास नहीं कर पाए थे, लेकिन फ्रेंड्स लास्ट के खेले इन तीनों के तीनों मुकाबलों में फ्रेंड्स इन्होंने लगभग जो है सात विकेट चटकाए हैं, यानी तीन मैच में सात विकेट चटकाए हैं अभी तक सिकंजू प्रसन्ना ने। तो एक बॉलर के तौर पर रख सकते हो, बॉलिंग ऑलराउंडर के तौर पर सिकंजू प्रसन्ना को अपनी ग्रैंड लीग की टीम में आप रख सकते हो। उसके बाद डेविड बीजे की बात करें तो डेविड बीजे ने भी लास्ट के मुकाबले में सोलह रन देकर एक विकेट, बाकी न्यूजीलैंड के खिलाफ जो टी ट्वेंटी खेला था उसमें चालीस रन देकर एक विकेट, यानी कि बॉलिंग जरूर कराएंगे अपनी टीम की तरफ से। एक से दो ओवर अगर खेलते हैं तो Colombo Stars की तरफ से आपको एक से दो ओवर डालते हुए दिखेंगे, अगर नहीं खेलते हैं तो कोई बात ही नहीं। उसके बाद कमिंदु मेंडिस की बात करें फ्रेंड्स, बॉलिंग में बहुत अच्छा खासा प्रदर्शन कर रहे हैं। लास्ट के तीन मुकाबले में पाँच विकेट चटकाए हैं, तीन मुकाबले में पाँच विकेट, इसका मतलब ये है कि ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। साथ ही साथ आप लोग चाहें तो ग्रैंड लीग का वाइस कैप्टन या कैप्टन भी इनको अगर रिस्की तौर पर आप चुनना चाहें तो कमिंदु मेंडिस को अपनी टीम का जो है कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो, क्योंकि फ्रेंड्स एक ऑलराउंडर है ये। उसके बाद रवि बोपारा की बात करें, लास्ट के मुकाबलों में, लास्ट के दो मुकाबलों में बॉलिंग नहीं कराई है, हालांकि केटी के खिलाफ इक्कीस रन देकर फ्रेंड्स एक विकेट उन्होंने जरूर लिया था। और फ्रेंड्स एक से दो ओवर इस मैच में रवि बोपारा को जरूर से मिल सकता है अगर जो है मेन प्लेयर्स की परफॉर्मेंस खराब जाती है तब। उसके बाद फ्रेंड्स बात करेंगे यहाँ पर बॉलर्स के बारे में। तो फ्रेंड्स बॉलर्स के बारे में बात करें तो हमने पहले आपको यहाँ पर रामा नायक का दिखाया है, एच रामा नायक का। लास्ट के तीन मुकाबले आप देख सकते हो कुछ इस प्रकार का प्रदर्शन किया है। लास्ट के तीन मुकाबले में लगभग इन्होंने छः विकेट चटकाए हैं। अगर खेलते हैं तो अपनी टीम में रख लेना, नहीं खेलते हैं तो कोई बात नहीं। उसके बाद रवि रोमपल का दिखाया है, लास्ट के तीन मुकाबले में आप लोग यहाँ पर देख सकते हो पाँच विकेट चटकाए लास्ट के तीन मुकाबले में। बाकी फ्रेंड्स लास्ट के दो ही मुकाबलों में पाँच विकेट इन्होंने चटका दिए हैं। इसका मतलब ये है अगर खेलते हैं तो ग्रैंड लीग में तो रखना इनको बनता है। उसके बाद फ्रेंड्स बात करें सिराज अहमद के बारे में, तो सिराज अहमद लास्ट के मुकाबले में विकेट नहीं मिला था, हालांकि लास्ट के जो दो मुकाबले खेले थे उनमें पाँच विकेट, यानी कि लास्ट के दो मुकाबलों में पाँच विकेट ग्रैंड लीग का ट्राई कर सकते हो। साथ ही साथ स्मॉल लीग और हेड टू हेड में भी ट्राई कर सकते हो। उसके बाद फ्रेंड्स बात करें नजमुल इस्लाम के बारे में, तो नजमुल इस्लाम के बारे में बात करें लास्ट के तीन मुकाबले में चार विकेट, नजल नजमुल इस्लाम को भी आप अपनी टीम में ग्रैंड लीग का रिस्की प्लेयर के तौर पर ट्राई कर सकते हो। उसके बाद फ्रेंड्स बात करेंगे एक टीम के बारे में जो हमने आपको चुन के दी है। तो फ्रेंड्स एक विकेट कीपर के तौर पर मैंने दिनेश चांदीमल को आपको दिखाया था, प्रदर्शन काफ़ी अच्छा खासा किया है बल्ले से, तो दिनेश चांदीमल को अपनी टीम में मैंने पिक किया है एक विकेट कीपर के तौर पर। वही फ्रेंड्स बात करें यहाँ पर बैटर्स के बारे में, तो फ्रेंड्स बैटर्स के बारे में बात करें तो एंजेलो मैथ्यूज लास्ट के मैच में कितना अच्छा खासा प्रदर्शन किया था। वही फ्रेंड्स ए शहजाद के बारे में बात करें, लास्ट का ही मुकाबला खेला था और लास्ट के दो मुकाबले खेले हैं, दोनों के दोनों मुकाबले में फ्रेंड्स ये जो है ड्रीम टीम का हिस्सा रहे हैं, इसीलिए मैंने ए शहजाद को अपनी टीम में पिक कर लिया। साथ ही साथ चरिता असलंका की बात करें, कैप्टन अपनी टीम का वाइस कैप्टन पिक किया है और फ्रेंड्स लास्ट के मुकाबले में आप देख सकते हो लास्ट के जो तीन मुकाबले खेले हैं उसमें काफ़ी अच्छा खासा प्रदर्शन किया है। उसके बाद टॉम बार्टन की बात करें, सेकंड डाउन की पोजीशन पर खेलते हुए नजर आते हैं अपनी टीम की तरफ से, तो फ्रेंड्स इनको मैंने अपनी टीम में पिक किया है, काफ़ी अच्छे खासे बल्लेबाज हैं, आप जानते हो इनको। उसके बाद ऑलराउंडर्स की बात करें तो सिकंजू प्रसन्ना, डी सिल्वा और कमिंदु मेंडिस, इनको पिक किया है मैंने अपनी टीम की तरफ से। लगभग चार चार ओवर डालते हैं तीनों के तीनों यहाँ पर ऑलराउंडर्स। साथ ही साथ कमिंदु मेंडिस को अपनी टीम का कैप्टन भी पिक किया है। लगभग चार से चार से पाँचवें नंबर पे आके काफ़ी अच्छी खासी बल्लेबाजी भी करते हैं, साथ ही साथ अपनी टीम के लिए चार ओवर डालते हैं और उन चार ओवर के अंदर में फिर से दो से तीन विकेट अगर इन्होंने निकाल दिए तो कैप्टन के तौर पर एक बेहतरीन चॉइस रहेगी हमारी जो है कमिंदु मेंडिस। उसके बाद फ्रेंड्स बात करें डी सिल्वा के बारे में, डी सिल्वा भी चार ओवर अपनी टीम की तरफ से डालते हैं, थोड़ा सा ऊपर बैटिंग करने आते हैं, वहीं सिकंजू प्रसन्ना भी कुछ इसी प्रकार का करते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स बात करें बॉलर्स के बारे में तो दुष्मंता चमीरा, एस कोलम्बेज और एस अहमद, तीन बैटर्स के साथ तीन बॉलर्स के साथ गया हूँ। तीनों के तीनों बॉलर्स ने लास्ट के कुछ मैचों में अच्छा खासा प्रदर्शन किया है, इसीलिए तीनों के तीनों बॉलर्स के साथ मैं गया हूँ। उसके बाद फ्रेंड्स आप चाहें तो आप अपने हिसाब से भी जो कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। आप चाहें तो एंजेलो मैथ्यूज को अपनी टीम का कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो, उनके साथ आप सिकंजू प्रसन्ना को अपनी टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। यानी कि साथ ही साथ कमिंदु मेंडिस और चरित्र असलंका के साथ आप अगर दूसरी टीम बनाकर खेल रहे हो तो वहां पर आप एंजेलो मैथ्यूज और सिकंजू प्रसन्ना को अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके बाद फ्रेंड्स अगर आप चाहें तो दिनेश चांदीमल लास्ट के कुछ मुकाबलों में अच्छा खासा प्रदर्शन किया है और वहीं सिकंजू यहाँ पर एस कोलम्बेज एस कोलम्बेज और दिनेश चांदीमल, इनको भी आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो कैप्टन वाइस कैप्टन के तौर पर। तो फ्रेंड्स फिलहाल के लिए वीडियो में इतना, मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।